हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू दी चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉन्डा लीबो के न्यू मॉडल के बारे में यानि की हॉन्डा लीबो के 2022 मॉडल के बारे में जैसा की आप लोग जानते हैं की इंडिया में अभी देखा जाए तो 110cc सेग्मेंट में सबसे ज़्यादा सेल होने वाली वाइक हॉन्डा लीबो है क्योंकि इसमें आपको सेग्मेंट के साब से काफी एग्रेसिव लोग और काफी सारे एडवांस फीचर्स देखने को मिलते हैं और इसके न्यू मोडल में आपको और भी काफी सारे एडवांस फीचर्स देखने को मिलेंगे तो अगर आप लोगों को हॉन्डा लीबो के न्यू मोडल से रिकार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप इस वीडियो को पूरा देख लें आई होप आपके जितने भी डाउट है वो यहां पर सारे के सारे किलियर हो जाएंगे तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो हॉन्डा लीबो के न्यू मोडल में आपको काफी सारे अपडेट देखने को मिलेंगे सबसे फरस्ट अपडेट आपको इसके हैड लैम्प में देखने को मिलेगा इसमें आपको front के साइड में बिलकुल ही new design का LED headlamp देखने को मिल जाएगा और rear के साइड में आपको बिलकुल ही new design की tail light देखने को मिलेगी Intigators आपको halogen में ही देखने को मिलेंगे और इसमें अब आपको fully digital meter console भी देखने को मिलेगा जैसा meter console अभी आपको SP 125 में देखने को मिलता है ठीक बैसा ही meter console आपको लीबो के new model में भी देखने को मिलेगा जिसमें आपको rpm meter, speedometer, fuel gauge, service reminder, trip meter, side stand, cutoff, feature और भी कुछ advanced features आपको इसके meter console में देखने को मिलेंगे और इसके tank पर आपको बिल्कुल ही new design के tank cowl देखने को मिल जाएंगे और हो सकता है कि इसमें आपको नीचे की side में engine cowl भी देखने को मिल जाए इसमें आपको front में 80 section का 17 inch का tubeless tire और rear में भी आपको 80 section का 17 inch का tubeless tire देखने को मिल जाएगा इसमें आपको front में 240 mm का disc break, rear में 130 mm का drum break plus CBS बैसे काफी कम चांस है कि इसमें आपको ABS देखने को मिले इसमें आपको CBC देखने को मिलेगा और बाकी engine पहले से similar देखने को मिल जाएगा इसमें आपको 109CC का single cylinder four stroke two bulb air cooled BS6 F5 engine देखने को मिलेगा जो की जन्रेट करेगा लगभग में 8.6bhp के एफ्रोक्स पावर और 9.3Nm के एफ्रोक्स टॉर्क तो इसकी पावर फिगर आपको बिल्कुल पहले से सिमलर देखने को मिलेगी लेकिन इसमें अब आपको 5-speed का गेरबॉक्स देखने को मिल जाएगा क्योंकि प्लेटीना एच गेर में आपको 5-speed का गेरबॉक्स देखने को मिलता है तो इसके न्यू मोडल में भी आपको 5-speed का गेरबॉक्स देखने को मिलेगा और बात करने अगर इसकी प्राइस के बारे में तो मान के चलिए कि इसकी प्राइज यहां पर लगभग में दो से लेकर 3000 रुपे तक इंक्रीज होने वाली है और बदले में आपको इस बाइक में काफी सारे कॉस्मेटिक अपडेट और कुछ न्यू फीचर्स भी देखने को मिलेंगे और बात करने अगर इसके न्यू मोडल की एसपेक्टेड लॉंच डेट के बारे में तो होन्डा लिवो का न्यू मोडल आपको सेतेमबर या फे ऑक्टूबर तक इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकता है तो इस बाइक के बारे में यही न्यूज बज़े आपसे सेयर कनने थी अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा हम लागात होगी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए राइट सेप जय हिंद